प्रणदार सुंदर साथ जी, स्वयं को जानना, अपने प्राणेश्वर को जानना हमारे जीवन का सर्वोपरि लक्ष्य होता है। खुलासा के इस प्रकरण में एक चौपाई आती है जो प्राय समाज में बहुत प्रचलित है। रूहें बेनियाज थी बीच दरगाह बारह हजार, जाने न आप अर्श की साहिबी अपार। इसमें जो बेनियाज शब्द है इसका अर्थ होता है बेशुद्ध। हम यदि सूक्ष्म दृष्टि देखें तो माया में तो हम भी विशुद्ध हैं। इस मायावी जगत में हमको परम धाम की ब्रह्मवाणी दी गई है, फिर भी इस ब्रह्मवाणी का हम चिंतन मनन करते हैं, ज्ञान दृष्टि से जानते हैं कि राज्य कौन है, हम कौन है। ये माया दुखदायिनी है, किंतु न हम माया को छोड़ पाते हैं, न अपने प्रीतम से एकरूप हो पाते हैं, न हम अपने जीव भाव को छोड़कर आत्मभाव में परमानंद का लाभ उठा पाते हैं। जानते हुए भी कुछ नहीं हो पा रहा है। परम धाम में स्थिति इसके विपरीत है, जहां इस संसार में माया का एक छत्र साम्राज्य है। सारा ब्रह्मांड माया का बना हुआ है। हमारी इंद्रियां, अंतःकरण भी माया के ही है। जीव भी माया के संसार में प्रकट हुआ है। इसलिए खाना पीना सब कुछ, रहन सहन, चिंतन मनन जो कुछ है माया का ही है। किन माया पार न पाइया, किन कहो न मूल वतन, स्वरूप न कहो काहू ब्रह्म को, कहे उत चले न मन बचन। इस माया से परे क्या है, सृष्टि में कोई जान नहीं सका पंच वासनाओं के अतिरिक्त। ऐसी स्थिति में वर्तमान समय में जो तमोगुण का प्राबल्य है, कलयुग का एक छत्र साम्राज्य है, इसमें हमें मुक्त कंठ से कहना पड़ेगा कि माया में हम पूर्णतया विशुद्ध हैं। अब प्रश्न यह होता है कि यदि ज्ञान दृष्टि हमारी जागृति होती है, हम ज्ञान दृष्टि से विवेक ग्रहण कर लेते हैं कि नहीं, यह संसार तो स्वप्नवत है, संसार के विषय सुख क्षणिक है, हमें इनके मोह में न पड़कर वाणी के ज्ञान का प्रकाश ग्रहण करना है और राज्य के प्रेम में डूबकर उनका दीदार करना है, अपनी आत्मा को जागृत करना है। एक प्रश्न खड़ा होता है कि परमधाम में तो राज्य के सामने ही सखियाँ थी, हर पल राज्य के साथ ही रहती थी। ऐसी स्थिति में उनको बेसुधि क्यों हो गई कि वे स्वयं को नहीं जान पाई, राज्य को नहीं जान पाई, परमधाम की वहदत को नहीं जान पाई और वहदत की मार्फत एकत्व के सर्वोच्च विज्ञान को नहीं जान पाई। जिस चितौनी के द्वारा हम राज्य के दर्शन की भावना रखते हैं कि एक दिन राज्य का दर्शन होगा, हमें अपनी परात्मा का स्वरूप दिखेगा और हमारी आत्मा जागृत हो जाएगी, तत्पश्चात हमें जागने का सुख मिलेगा। किंतु यह स्थिति तो पहले से अनायास रूप से प्राप्त थी, तो इस जागने ब्राह्मण का मुद्दा कहाँ ठहरता है? हमें यह चीज ध्यान में रखनी चाहिए कि जो वाणी से हम ज्ञान का प्रकाश पा रहे हैं वह हमारा मस्तिष्क ग्रहण कर रहा है। हम परमधाम की वहदत की मार्फत को भी जानते हैं वाणी से, किंतु व्यवहार में नहीं जानते। हम नख से सिख तक राज्य का श्रृंगार जानते हैं, किंतु राज्य के श्रृंगार को हमने देखा नहीं है। उनके नख से सिख तक की शोभा को अभी तक नहीं, नहीं देखा है। श्यामा जी के श्रृंगार को देखा है नहीं है, अपनी परात्मा का भी श्रृंगार नहीं देखा है, किंतु चौपाइयों को याद करके हम धारा प्रवाह बोल सकते हैं कि हमारी परात्मा का श्रृंगार क्या है, श्यामा जी का श्रृंगार क्या है, राज्य का श्रृंगार क्या है, या परम धाम के पच्चीस पक्षों की शोभा क्या है, वहाँ की लीला क्या है, हम सारा वर्णन कर सकते हैं। किंतु इसका यह अर्थ नहीं कि जो हम कह रहे हैं उसका अनुभव भी हम किए हुए हैं। परम धाम में राज्य का श्रृंगार, श्यामा जी का श्रृंगार, हमारी परात्मा की शोभा, पच्चीस पक्षों की शोभा हमारे दृष्टिगोचर पल पल थी। फिर भी हम बेसुध थे क्योंकि हम मारिफत के रहस्य को नहीं जानते थे। आज हम मारिफत के रहस्य को जानते हैं, किंतु बौद्धिक धरातल पर, आत्मा के हृदय के धरातल पर नहीं। वैसे तो ये कहा जाता है कि मन चित्त बुद्धि अहंकार ही अंतःकरण है, इन्हीं को हृदय कहा जाता है। जीव इनके अंदर दृष्टा रूप से अंतःकरण की लीला को संसार में देख रहा होता है कि मन को सुख दुख कैसे होता है, बुद्धि कैसे विवेचना करती है, चित्त कैसे चिंतन करता है। और प्रश्न यह होता है कि किसके द्वारा अनुभव की बात कही जा रही है। हमारी आत्मा जिस जीव पर बैठी है, जीव का अंतःकरण तो अलग है। जीव के अंतःकरण में काम, क्रोध, मद, लोभ, अहंकार, तृष्णा भी है और दैवी संपदा भी है, ज्ञान भी है, भक्ति भी है, विवेक भी है, वैराग्य भी है, शील भी है, संतोष भी है। ये सारे अच्छे बुरे संस्कार चित्त के अंदर बसे पड़े हैं सृष्टि के प्रारंभ से।
जब बात आती है आत्मा के अंतःकरण की, तो आत्मा का कोई अंतःकरण वास्तव में नहीं होता, किंतु चौपाई में जरूर कहा गया है, अंतस्करण आत्म के जब ये रह्यो समाय, तब आत्म परात्म के रहे न कुछ अंतराय। आत्मा का अंतःकरण क्या है? क्या आत्मा के अंतःकरण में भी जीव के अंतःकरण जैसी चीजें हैं? उत्तर मिलेगा नहीं। परम धाम में एकत्व का साम्राज्य है। एक अक्षरातीत का ही स्वरूप परात्म के रूप में है, सखियों के रूप में है, श्यामा जी के रूप में है, पच्चीस पक्षों के रूप में है, खूब खुशहालियों के रूप में भी है। किंतु इस काल माया के ब्रह्मांड जैसी स्थिति वहां नहीं है। जैसे हमारे मन की कुछ अलग विशेषता है, इसका कार्य मनन करना, संकल्प करना, बुद्धि का कार्य विवेचना करना, चित्त का कार्य चिंतन करना और अहंकार का कार्य अहम बना करना। ये प्राकृतिक द्रव्य है। जीव की चेतना इनमें प्रविष्ट होकर इनको चेतन वैसे ही बना देती है जैसे हमारे शरीर में जब तक जीव का वास रहता है तो हमारा जड़ शरीर चेतन रहता है, और जब जीव शरीर से बाहर निकल जाता है तो ये शरीर मुर्दार हो जाता है। वैसे इस सृष्टि के प्रारंभ में कारण शरीर, जिसको मन चित्त बुद्धि अहंकार कहते हैं, पुनः सूक्ष्म शरीर के साथ जब जीव का संयोग हुआ तो सूक्ष्म और कारण शरीर के साथ जीव हमेशा तब तक बना रहता है जब तक या तो महाप्रलय हो जाए या मोक्ष का सुख प्राप्त कर ले। जीव कारण शरीर से परे जब होता है, अपने शुद्ध स्वरूप में होता है, तो प्रकृति से परे हो जाता है। किंतु आत्मा के अंतःकरण की जब बात कही जाती है तो आत्मा का अंतःकरण न होते हुए भी इस संसार के भावों से हमें कहना पड़ता है। जैसे इस संसार में हमारी आंखें हैं, नाक है, कान है, मुख है, इंद्रियां हैं। वास्तव में ये कुछ नहीं है, एक राज्य का ही स्वरूप आंखों के रूप में है, एक राज्य का ही स्वरूप नासिका के रूप में है, मुख के रूप में है, कान के रूप में है, हाथ पैर के रूप में है। तो हम मानव अंगों से इनकी तुलना नहीं कर सकते कि जैसे हमारे अंतःकरण और इंद्रियां यहाँ पर है, वैसे ही अंतःकरण इंद्रियां वहां पर भी है। लीला रूप में सब कुछ है, यथार्थता में कुछ नहीं। यथार्थता तो यही है कि वहां की आंखें भी ब्रह्म रूप हैं, कान भी ब्रह्म रूप हैं, नासिका भी ब्रह्म रूप है, हाथ पैर भी ब्रह्म रूप है, क्योंकि सब कुछ एक एक कण कण राज्य का स्वरूप है। राज्य के हृदय का ही बहता हुआ रस जो प्रेम और आनंद के रस से ओतप्रोत हो रहा है, वही तो एक एक लीला रूप वस्तु में दृष्टिगोचर हो रहा है। चाहे सखियों की, के अंतःकरण हो, इंद्रियां हो, तन हो या श्यामा जी का हो, लीला रूप में ये सभी दृष्टिगोचर हो रहे हैं। इसलिए अब प्रश्न ये होता है कि ज्ञान दृष्टि से हम जो जानते हैं, जब तक उसका प्रत्यक्ष अनुभव नहीं कर लेते, तब तक हम कैसे कह सकते हैं कि हमने उस सत्य को पा लिया। जैसे हमने किसी स्वादिष्ट फल या मिठाई के का वर्णन पढ़ लिया और उसको हम बार बार कह रहे हैं, तो इसका अर्थ तो ये नहीं है कि हमने उसको खा भी लिया है। वास्तविक अनुभव तब होगा जब हमने पढ़ा है, पढ़े हुए को खा लिया और खाने के बाद तब हम बता सकते हैं कि मैंने पढ़ा भी था और खा भी लिया। इसलिए इस जागनी के ब्रह्मांड में सागर श्रृंगार परिक्रमा खिलवत को पढ़ने के बाद जब हम पूर्ण उस सत्य का भी साक्षात्कार करते हैं कि पच्चीस पक्षों की शोभा ये है, राज्य श्यामा जी की शोभा यह है, परात्म की शोभा यह है, और ऐसी भी स्थिति आ जाए कि राज्य की शोभा में डूबते डूबते हम मारिफत की उस अवस्था को प्राप्त हो जाएं, उनके हृदय में हम इस प्रकार डूब जाएं कि अपने स्थिति को भुला दें, तो हमें वह अवस्था प्राप्त होगी जिसके लिए माया का खेल बनाया गया है। अभी तो हम लीला में हैं, अभी ज्ञान की लीला चल रही है और माया की लीला चल रही है। हमारे साथ दो स्थितियां हैं। जब हम वाणी पढ़ते हैं तो ज्ञान दृष्टि से हमारे हृदय में प्रकाश आता है, जीव के हृदय में, कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। जैसे ही ज्ञान का प्रकाश मध्यम पड़ता है, हम संसार में जब भ्रमण करते हैं तो माया के सुख हमको आकर्षित करने लगते हैं, हम वो सारी बातें भूल जाते हैं। वाणी में कहा है, ये मोहे सही न चावी, जो कहे साथ में कटुक वचन। किंतु हम वाणी पढ़कर उठने के कुछ घंटों बाद ही किसी को कड़वा वचन बोलने में जरा भी झिझक नहीं करते, क्योंकि यह ज्ञान केवल हमने पढ़ा, आत्मसात नहीं किया। अब हम रही न जाव ही मूल मिलावे बिन, हम पढ़ लेते हैं। हृदय चरचर आवे संसार लगित अगिन लगत अगिन। किंतु जब हम चितवनी करते हैं तो चितवनी में भी हमें संसार की बातों की याद आने लगती है। स्पष्ट क्या है कि हम जो पढ़े हैं उसको पूर्ण रूप से अभी चरितार्थ नहीं कर पा रहे। परम धाम में रूहों की बेसुधि का कारण क्या था? परम धाम में अक्षरातीत सामने है, वहदत की लीला हो रही है, सखियां श्यामा जी सभी मिलकर राज्य को रिझा रहे हैं, राज्य सखियों को रिझा रहे हैं, सभी कह रहे हैं कि हमारा प्रेम बड़ा है। खूब खुशहालियां सखियों को रिझा रही है, पशु पक्षी खूब खुशहालियों को रिझा रहे हैं, हर कोई किसी न किसी रूप में किस सबको रिझा रहा है, किंतु कोई नहीं जानता है कि सबके बीच में मूल स्वरूप क्या है।
सखियां इस बात पर आश्चर्यचकित हैं कि रिझाती तो हम हैं, राज्य कैसे कह रहे हैं कि मैं रिझाता हूं, क्योंकि उनको प्रत्यक्ष दिख रहा है कि अष्टपहर हम इनको रिझाकर युगल स्वरूप को रिझाती हैं। श्यामा जी दिख रही हैं कि ये मेरी आनंद स्वरूपाएं हैं। मैं राज्य को भी आनंदित करती हूँ और सखियों को भी अंगरूप होने के कारण आनंदित करती हूँ, इसलिए मेरा प्रेम बड़ा है क्योंकि मैं सबको प्रेम दे रही हूँ। बात सबकी सच है, क्योंकि वहदत की मार्फत को कोई समझ नहीं रहा है। वहदत की हकीकत में सभी डूबे पड़े हैं। वहदत की हकीकत यानी एकत्व की सत्यता को सब जान रहे हैं कि हम सबके दिल में एक ही बात है। जैसे सभी सखियों को यह मालूम है कि जो श्यामा जी के दिल में है वही हर आत्मा के दिल में है, कोई भेद नहीं। फिर भी इस बात पर सभी एकमत नहीं है कि केवल हमारा ही इश्क बड़ा क्यों नहीं है। सभी मान रहे हैं कि केवल हमारा ही प्रेम बड़ा है। सखियों का कहना है कि हमारा, राज्य का कहना है कि हमारा, श्यामा जी का कहना है कि हमारा, क्योंकि वहदत में सभी एक स्वरूप होकर के लीला कर रहे हैं। लेकिन वहदत की मारिफत को जान जाए कि राज्य ही मारिफत के स्वरूप हैं, वहदत की मारिफत के स्वरूप श्री राज्य हैं, वही श्यामा जी के रूप में है, वही सखियों के रूप में है, वही खूब खुशहालियों के रूप में है और पशु पक्षियों और बंदरों के रूप में राज्य ही हम हमें रिझा रहे हैं। ये भेद नहीं पता था। सत्य का पता था, परम सत्य का, मारिफत का पता नहीं था। हकीकत में जैसे एक दृष्टांत मैं देना चाहूंगा, जब पानी बहता है तो पानी को बर्फ नहीं कहा जा सकता, और जब बर्फ जम, जब पानी वही घनीभूत रूप हो जाए, जमकर बर्फ हो जाए, तो उसको हम पानी की संज्ञा नहीं दे सकते। ये कह सकते हैं कि बर्फ है। ये तो जरूर कह सकते हैं कि पानी जमकर बर्फ बन गया है, लेकिन बर्फ के पहाड़ को हम पानी नहीं कह सकते, क्योंकि पानी में द्रवणशीलता का, बहने का गुण होना जरूरी है और बर्फ में स्थिरता का गुण होना जरूरी है। इसी प्रकार यदि यह कहा जाए कि वहां के पशु पक्षी और बंदर राज्य हैं, तो ये विश्वास नहीं होता, क्योंकि हम हकीकत में देख रहे हैं कि पशु पक्षी जितने वो खूब खुशहालियों को, सखियों को रिझा रहे हैं, सखियां युगल स्वरूप को रिझा रही हैं। ऐसी स्थिति में कैसे कहा जा सकता है कि पशु पक्षियों के रूप में, खूब खुशहालियों के रूप में राज्य ही सखियों को और श्यामा जी को रिझा रहे हैं? इस रहस्य को जानने के लिए तो हमें वहदत की मारिफत में प्रवेश करना पड़ेगा। हमारी अंतर्दृष्टि जब तक राज्य के हृदय में डूब न जाए, स्वयं के अस्तित्व का समापन न कर दे, तब तक हम कैसे जान सकते हैं? लौकिक जगत में भी हमें इस स्थिति से कहीं ना कहीं रूबरू होना पड़ता है। मैं एक दृष्टांत देता हूँ।
कल्पना कीजिए, हम मानव तन लेकर के बैठे हैं। किसी ऐसे प्राणी को देखें जो पशु की योनि में है। मान लीजिए आपके घर में एक कुत्ता पला है, कुछ समय के बाद उसकी मृत्यु हो जाती है, पुनः वो एक गाय के रूप, गाय या बैल के रूप में आपके घर में आ जाता है। आपने उसके शरीर को देखा है कि मेरे घर कुत्ता मर गया था, फिर गाय या बैल मर गए। पुनः यदि वही गाय या बैल का जीव आपके घर में परिवार में किसी सदस्य के रूप में जन्म ले लेता है तो सभी लोग क्या समझेंगे कि यह तो मेरे घर में एक नए प्राणी का आगमन हुआ। किंतु ये वो मानने को तैयार नहीं होंगे कि जो आपके घर में कुत्ता पला था या बैल बधा था, उन्हीं का जीव आपके घर में आ गया है मनुष्य के रूप में। जिसने शरीर को देखा वह कभी नहीं मानेगा। किंतु यदि आप आत्मदर्शी हैं और अपनी दिव्य दृष्टि से देख रहे हैं कि मेरे घर जिस बालक या बालिका का जन्म हुआ है उसका जीव पहले मेरे ही घर में कुत्ते के रूप में रहा, पुनः गाय या बैल के रूप में रहा और मेरे घर बालक के रूप में जन्म लिया है, तो यह है मारिफत। हमने उस चैतन्य को देखा, परम सत्य को देखा, शरीर बदलते गए, कुत्ते की योनि से गाय बैल की योनि में परिवर्तित हुआ, फिर पुनः मनुष्य की योनि में बदल गया। शरीर बदले, जीव का चैतन्य नहीं बदला। उसी तरह से हम सभी प्राणियों में यदि एक चेतना के रस को देख लें तो ये आध्यात्मिक जीवन की पराकाष्ठा होती है। यजुर्वेद के चालीसवें अध्याय में इस सत्य को दर्शाया गया है। तत्र कह मोह कह शोक यो एकत्वम अनुपश्यत। मोह है तो अज्ञान है, और मोह से वशीभूत होने वाला प्राणी शोक के वशीभूत होता है। जो सर्वत्र एक चैतन्य का अनुभव कर रहा हो, सभी प्राणियों में एक चेतना को देख रहा हो, उसके लिए कोई वैरी नहीं दिखाई देगा, किसी से घृणा नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसको पता है कि यदि मेरे ऊपर कोई पत्थर फेंक रहा है तो उसके अंदर भी तो वही चैतन्य है जो मेरे मेरे अंदर है। और यदि कोई व्यक्ति मेरे पर स्नेह का प्रदर्शन कर रहा है तो उसके अंदर भी वही चैतन्य है जो मे, मेरे से घृणा करने वाले के अंदर है। ऐसी स्थिति में वो दृष्टा भाव से संसार को देखने लगता है, क्योंकि उस सब में एकत्व देखता है, सब में उस चेतना को देख रहा है। किंतु यह केवल पढ़ने मात्र से नहीं होगा, इसके लिए तो उस परम सत्य को देखना पड़ेगा। जब तक हम सच्चिदानंद परब्रह्म का साक्षात्कार नहीं कर लेते हैं, तब तक हमारे अंदर यह स्थिति नहीं आ सकती कि हम गाय में, कुत्ते में, चंडाल में, सब में एक चेतना को देखें। भेद दृष्टि बनी ही रहेगी।
परम धाम की आत्माओं के साथ भी यही लीला चल रही है, अनंत आनंद में डूबी पड़ी है। जिस आनंद को एक सागर माना जाए, उस सागर की एक बूंद का भी करोड़वा का भी करोड़वा अंश इस संसार के योगी यतियों को प्राप्त नहीं हो पाता। किंतु जिस आनंद में परमधाम की आत्माएँ अपने प्राण वल्लभ के साथ प्रेम और आनंद में डूबी पड़ी हैं, उनको भी मारिफत का पता नहीं, विज्ञान का पता नहीं है। सत्य को जानती हैं, परम सत्य को नहीं। रूहें बेनियाज थी, बीच दरगाह बारी हज़ार। परमधाम की आत्माएँ बेसुध थी, क्यों? जाने न आप अर्श की, साहिबी अपार। न तो वे स्वयं को जानती हैं, न परम धाम को यथार्थ रूप से जानती हैं। जाने न आप अर्श की साहिबी अपार, उन्हें अपनी और परम धाम की गरिमा का पता नहीं है। क्यों? क्योंकि प्रेम में डूबी हुई है। प्रेम में डूबने वाला स्वरूप के प्रति लापरवाह हो जाता है। दो बातें। सखियाँ जानती हैं कि हम सखियाँ हैं और राज्य श्यामा जी को रिझाती हैं। ये पहचान पूरी पहचान नहीं है। राज्य श्यामा जी के प्रेम में डूबकर अपने को सखियाँ मानना ये अधूरी पहचान है, क्योंकि ये हकीकत की अवस्था है, सत्य की अवस्था है। लीला सत्य है, परम धाम में हर वस्तु सत्य है, मिथ्या तो होती नहीं। किंतु यह पहचान कर लेना कि हम भी वही हैं जिसको रिझा रही है। हम भी राज्य श्यामा जी के अंगरूप हैं। वही उन्हीं का हृदय हमारे रूप में लीला कर कर रहा है। यदि यह पहचान हो जाती तो माया का खेल नहीं बनता। पहचान बिना गिरो क्या करे या यार या सिरदार। सत्य है, जब तक प्रेम होता है तब तक सत्य की पहचान नहीं हो पाती है। एक मछली जब सागर के अंदर डुबकियाँ लगाती है, जिधर जाती है पानी ही तो पानी दिखता है। जल में के प्रवाह में आनंदित तो होती है, लेकिन जल को पूर्णतया माप नहीं सकती, देख नहीं सकती कि जल की वास्तविक लीला क्या है, क्योंकि जल में तो स्वयं लीला में मग्न है। जब लीला से परी होगी, जल के किनारे खड़े होकर सागर के अविरल प्रवाह को देखेगी, तब सागर की वास्तविकता का आभास उसको होगा उसको। किंतु यदि हम इस मायावी जगत में Tartam-Vani के प्रकाश में चितनी में डूबते हैं तो एक लाभ यह होता है कि हमारे हृदय में जो विकारों की मलिनता है वो समाप्त होने लगती है, धनी की शोभा झलकने लगती है, जागृत बुद्धि का प्रवेश होने लगता है और हम कहीं ना कहीं सत्य के बहुत निकट तक पहुंच जाते हैं, परम सत्य के। इसके विपरीत यदि विषय वासनाओं ने हमें घेर रखा है, वाणी के शब्दों का हम चिंतन मनन केवल करते हैं, अच्छी तरह से प्रस्तुत भी कर देते हैं, उन्हीं रहस्यों को हम वाणी से कह करके बोलते हैं। श्रोता तो यही समझेंगे कि हमने सत्य परम सत्य को जान लिया, किंतु वो अनुभूत सत्य नहीं होता है, वो कथित सत्य होता है जो एक वाग विलास मात्र होता है। मारिफत ज्ञान दृष्टि जानते हैं, अनुभूत दृष्टि नहीं जानते। और जिस दिन हम अनुभूत दृष्टि जान जानेंगे उस दिन हमारी अवस्था तो कुछ विचित्र ही हो जाएगी। उस दिन तो लगेगा कि लगी वाली कुछ और न देखे, पिंड ब्रह्मांड को हेरी नहीं। वो खेले प्रेमी पार पियासो, देखन को तन सागर माई। यही कारण है कि आज सुंदर साथ में बहुत से सुंदर साथ हैं जिनको हजारों चौपाइयां भी कंठस्थ हैं, किंतु उन, किंतु उनका व्यवहार संसार के अन्य प्राणियों जैसा ही है, जीवों जैसी है। उनमें ब्रह्मणियों के लक्षणों को यथार्थ रूप से नहीं देखा जा सकता। कारण यह है कि वे शब्द में निहित ज्ञान को केवल कह भर रहे हैं, उन्होंने उस शाश्वत सत्य का अनुभव नहीं किया है। परमधाम की आत्माएं प्रेम और आनंद के अनंत सागर में विहार कर रही है। उनको लगता है कि हम राज्य से प्रेम करती हैं तो हमें प्रेम और आनंद मिल रहा है उनकी तरफ से, हम इनसे ज्यादा प्रेम करती हैं। यही भेद बताना था, यही मारिफत का रहस्य दर्शाना था कि परमधाम की आत्माओं, तुम स्वयं को अभी नहीं जान पाई हो। जैसे मुझे एक Veda का मंत्र बहुत प्रिय है और उसे मैं हमेशा कहा करता हूँ कि यद्यग्नि श्यामहम तुम तुम वघास्यामहम सत्या सुति यासिसा। ये ऋग्वेद में भी है और सामवेद में भी है। हे परब्रह्म, जो तू है वो मैं हो जाऊं और जो मैं हूं वह तू हो जाए। कितनी ऊंची बात कही है Veda ने, शायद हम इसको समझ नहीं पाते हैं। परम धाम की आत्माएं अपने को सखियां ही मान रही हैं, राज्य नहीं मान रही हैं।
उनको रिझाने वाला मानती हैं। जैसे इस संसार में कोई पत्नी पति से प्रेम करे और बार बार कहे कि आप तो केवल आठ घंटे की ड्यूटी करके आते हो, देखिए सवेरे से लेकर रात तक मैं कुल्लू के बैल की तरह घर के कामों में पिसती रहती हूँ। मैं आप पर जितना समर्पित हूँ, आप मेरी कोई चिंता नहीं करते। उसका दावा क्या है कि वो ज़्यादा अपने पति से प्रेम करती है, पति उससे उतना प्रेम नहीं करता, कहीं ना कहीं उसकी उपेक्षा करता है। परम धाम की आत्माएँ यदि कहें कि राज़ी हमारा प्रेम बड़ा है, हम आपको रिझाती हैं, तो यही अपराध तो उनसे भी हो रहा है। और अपराध जानबूझकर नहीं हो रहा है, अनायास ही हो रहा है, क्योंकि यह सच है कि परम धाम में हर स्वरूप दूसरे से अनंत गुना प्रेम करता है। सखियां अपने से अनंत गुना राज्य श्यामा जी से करती हैं, श्यामा जी अपने से अनंत गुना सखियों और राज्य से करती हैं, और राज्य अपने से अनंत गुना सखियों से और श्यामा जी से प्रेम कर रहे हैं। इसलिए तीनों का कहना है कि हम आपसे अनंत गुना प्रेम करते हैं, हमारा प्रेम बड़ा है, कह तो सच रहे हैं, लेकिन राज्य के अतिरिक्त किसी को यह पता नहीं कि राज्य ही हमारे रूप में लीला कर रहे हैं। सखियों को यह पता नहीं है कि उनके स्वरूप में स्वयं श्री राज्य है। श्यामा जी को भी यह पता नहीं कि उनके स्वरूप में स्वयं श्री राज्य है। इनको यह भी पता नहीं कि पशु पक्षी कोई और नहीं है, पशु पक्षियों के रूप में स्वयं ही श्री राज्य है। इसको कहते हैं अर्श की साहिबी, अनंत साहिबी, अनंत गरिमा है, क्योंकि परम धाम में, परम धाम के रूप में, सखियों के रूप में स्वयं अक्षरातीत क्रीड़ा कर रहे हैं। इसी को Veda में संकेतों में दर्शाया गया है कि यदग्ने श्याम हम तुम तुम अघा श्याम, जो तू है वो मैं हो जाऊं, जो मैं हूं वो तू हो जाए। कदाचित संसार के लोग Veda के इस रहस्य को समझ लें तो उनका जीवन धन धन हो जाए। आज तो देखा जाता है कि परमात्मा की भक्ति भी एक व्यापार का रूप ले चुकी है। आप तिरुपति मंदिर में दर्शन करने जाएं तो आप सौ रुपये वाले हैं तो आपको अलग लाइन में खड़ा किया जाएगा। आप हज़ार दो हज़ार रुपये चढ़ाने वाले हैं तो अलग लाइन में। यदि आप विशिष्ट व्यक्ति हैं, कोई नेता हैं, अभिनेता हैं, मंत्री हैं, आप ज़्यादा चढ़ावा देने वाले हैं, एक दो लाख वाले हैं, तो आपको अलग लाइन में दिखाया जाएगा। परमात्मा के दरबार में भी यदि पैसे के बल पर भिन्नता की स्थिति देखी जाती है तो ये क्या भक्ति है? प्रेम अंतरात्मा की पुकार है। प्रेम अक्षरातीत का स्वरूप है। और उस प्रेम में डूब जाने के कारण सखियों ने स्वयं को नहीं पहचानना था कि हमारे रूप में जो प्रेम कर रहा है, सखियों के स्वरूप में जो राज्य से प्रेम करता है, वो स्वयं राज्य है। ना अर्श में दूसरा कोई और धरावे ना, ये लिखा Veda कथे में कोई ना ही खुदा बिन का। परम धाम में राज्य के अतिरिक्त कोई नहीं है। ये तो लीला रूप में सखियाँ और श्यामा जी हैं, पच्चीस पक्ष हैं, खूब खुशहालियाँ हैं। न तो वहाँ मानिक पहाड़ है, न पुखराज है, न हौज कौसर है, कुछ नहीं है मार्फत की दृष्टि हकीकत में सब कुछ है। पच्चीस पक्ष हैं, श्यामा जी हैं, सखियाँ हैं, खूब खुशहालियाँ हैं। लीला में हम डूबेंगे तो लीला करने वाले को पहचान नहीं पाते, क्योंकि लीला के आनंद में हम डूब जाते हैं। लीला करने वाले को पहचानने के लिए उसके हृदय में डूबना पड़ेगा, आनंद को छोड़िए। हाँ, प्रेम और आनंद हमारे सहयोगी बन सकते हैं। राज्य के प्रति प्रेम होगा, समर्पण होगा, श्रद्धा होगी, तभी तो हम चितवनी करेंगे और राज्य का दीदार करेंगे। किंतु राज्य का दीदार करने के बाद भी उस दीदार के आनंद में ही केवल रह जाएँगे तो राज्य के हृदय में पहुंचकर मार्फत में कहाँ से पहुंचेंगे? इसलिए हमें अपने हृदय को इस स्तर पर हमें ले जाना होगा कि हम राज्य के प्रेम और आनंद का रस पीते हुए भी राज्य के हृदय में डूब जाए और अंतर्दृष्टि से उनके मार्फत के स्वरूप की पहचान कर लें कि जो वह है, हम भी तो वही हैं। संसार के मनुष्यों ने इस संबंध में बहुत प्रयास किया। अहम ब्रह्मास्मि और अनालक का कथन इसी संबंधों में कहा गया है। किंतु संसार के जीव अहम ब्रह्मास्मि कहते हुए भी पूर्णतया चरितार्थ स्वयं नहीं कर, को नहीं कर पाए और बेचारा मंसूर भी जो सूफी फकीर था, अनालक करने के कारण कट्टरपंथियों के पत्थरों का शिकार हो गया और इस दुनिया से चला गया। परमधाम की आत्माओं के ऊपर ये मुद्दा है कि जिस स्वरूप की पहचान देने के लिए ये खेल बनाया गया, जिसमें ब्रजरास और जागनी के तीन चरण हैं, इस जागनी के अंतिम चरण में परमधाम की जो ब्रह्मवाणी आई है, जिसमें डुबकी लगाकर हमें अपने प्राणेश्वर को पाना है, पाने के बाद उनके हृदय मंदिर में प्रवेश करना है और तब हमें पता चलेगा, अनुभूत सत्य हमें मालूम होगा कि जो राज्य है हम भी वही हैं। वैसे तो हम वाणी पढ़कर आसानी से कह सकते हैं कि राज्य का हृदय ही हमारे रूप में है, हम भी राज्य ही हैं। वैसे तो हम अपने जीव को भी राज्य के ऊपर मान लेते हैं, जीव भाव को राज्य की इच्छा मान लेते हैं, तो ये भ्रम है। एक महात्मा जी को कभी जब पकौड़े खाने की इच्छा होती थी, अपने शिष्यों के पास जाते थे, कहते थे कि आज राज्य को पकौड़े खाने की इच्छा हो रही है। राज्य को पकौड़े खाने की इच्छा क्यों होगी या खीर खाने की इच्छा क्यों होगी? इच्छा तो उनके जीव ने जो जीवा ले रखी है, उनके मन की तृष्णा है। राज्य को पकौड़े खाने की इच्छा कभी नहीं हो सकती। राज्य की तो कोई लौकिक इच्छा ही नहीं है, क्योंकि तो इच्छाओं से परे वह पूर्ण काम है, पूर्ण आनंद का स्वरूप है, पूर्ण प्रेम का स्वरूप है। हम अध्यात्म के वास्तविक स्वरूप को न जानने के कारण इन्हीं भ्रांतियों में पड़े रहते हैं। अध्यात्म का वास्तविक स्वरूप तो विकृत हो ही चुका है। जैसे मुस्लिम लोग कहेंगे कि अल्लाह ने कहा इब्राहिम को कि तुम अपनी प्रिय वस्तु मुझे समर्पित कर। अब यहाँ से शुरू होती है बकरीद की परंपरा। बेचारे लाखों जानवरों को अल्लाह के नाम पर कत्ल कर दिया जाता है। क्या परमात्मा पशुओं के मांस और खून का प्यासा है? अल्लाह के नाम पर भोले भाले बेजुबान जानवरों की बलि क्यों दी जाती है? Hindu कम क्यों ठहरे? ये सच्चिदानंद परमात्मा की मूर्ति तो बना नहीं पाते। देवी देवताओं की मूर्तियों को ही परमात्मा का रूप मानकर कहीं काली के नाम पर, कहीं भैरव के नाम पर, कहीं किसी काल्पनिक देव या देवी के नाम पर वहां ये भी पशुओं की बलि चढ़ाते हैं। भैंसों को काटते हैं, बकरों को काटते हैं। मिट्टी का चबूतरा बना दिया, वहां बकरे को काट दिया, कहेंगे कि देवी इससे खुश होती है। सत्य क्या है? सर्वशक्तिमान सकल गुण निधान सच्चिदानंद परमात्मा, जिसको कुरान की भाषा में रब्बिल आलमीन कहते हैं, वो पशुओं के रक्त और मांस का प्यासा नहीं हो सकता। ये धर्म नहीं है, अध्यात्म नहीं है। अध्यात्म के नाम पर होने वाला पापाचार है, जिसको कोई भी जानता नहीं है। हम सभी प्राणियों के अंदर विद्यमान उस चेतना को नहीं देख रहे हैं। हमने धर्म के स्वरूप को नहीं समझा, हमने संप्रदाय को धर्म मान लिया, एक विचारधारा को परम सत्य मान लिया। वैसे ही जिस दिन हम सभी तनों में बैठे हुए चेतना के स्वरूप को पहचान जाएंगे, उस दिन हम कहीं ना कहीं राग द्वेष से बहुत ऊपर उठ जाएंगे। हम किसी सुंदर साथ से बहुत लगाव रखते हैं, किसी से बहुत घृणा करते हैं।
क्यों? क्योंकि हम कहीं ना कहीं क्षेत्र विशेष की सीमा में बंधे होते हैं। आर्थिक लाभ किसी के सौंदर्य से आकर्षित होते हैं, किसी के ज्ञान से आकर्षित होते हैं, किसी के धन के आकर्षण में बंधे होते हैं। जिसके आकर्षण में बंधे होते हैं उससे हमारी घनिष्ठता होती है और जिससे हमारे मनोभावों की पूर्ति नहीं हो पाती वो हमारे लिए घृणा का पात्र होता है, उसे कोई विशेष स्नेह नहीं होता। ये सब भेदभाव क्यों है? क्योंकि हम प्रकृति के बंधनों को पार नहीं कर पाए। सबके अंदर विद्यमान परम धाम की उस आत्मा के साक्षात्कार से हम वंचित हो रहे हैं। इसलिए यदि हम यथार्थ सत्य को जानना चाहते हैं तो जागने के इस ब्रह्मांड में हमारे लिए सुनहरा अवसर है कि चितुनी में डूबकर परम सत्य को पाएं। वाणी का प्रकाश इसलिए दिया गया है कि ज्ञान दृष्टि से हम सब कुछ जान जाएं, हम कौन हैं, आए कहाँ से हैं, हमारा प्रीतम कैसे है, हमारे परम धाम की गरिमा कैसी है, हमारी गरिमा क्या है, युगल स्वरूप की गरिमा क्या है। हम और धनी दोनों एक ही स्वरूप है। ब्रह्मश्रेष्ठ कहीं Veda ने ब्रह्म जैसी तो दोगत। हमारे और धनी के बीच में कोई पर्दा ही नहीं है, पर्दा हमने बनाया है, किंतु इस भेद को जानने के पश्चात उसको अनुभूत करना आवश्यक है। केवल शब्द ज्ञान से हम संतुष्टि कर के बैठ जाते हैं तो ये बात वैसे ही होगी जैसे केवल शक्कर शक्कर कहकर हम खुश हो जाते हैं, भले ही शक्कर को हमने देखा नहीं, उसको चखा नहीं। शुद्ध नाही दुख सुख की, आनंद अलग है, सुख अलग है। सुख किसी को कहते हैं? जो हमारे अंतःकरण को अच्छा लगे वह सुख है। जैसे तपती गर्मी हो रही है, हमको एसी में कोई बैठा दे तो बहुत अच्छा लगता है। किसको अच्छा लगता है? मन को। हमें तपती दोपहरी में कोई नंगे सिर धूप में बैठा दे तो हमको बहुत कष्ट होने लगता है। ये कष्ट किसको हुआ? मन को। सुख और दुख का अनुभव अंतःकरण का विषय है, आनंद आत्मा का विषय है। जो समाधिस्थ हो गया, जो मन के कष्टों से, मन की सुखों से परे हो गया, वो अपनी आत्मा के आनंद में विहार करता है, देखता है कि प्रीतम पर ब्रह्म प्रेम और आनंद का सागर है। यदि छप्पन भोग खाने को मिल रहे हैं तो उसे कोई खुशी नहीं हो रही है, और सूखी रोटी चबानी पड़ रही है तो भी उसको कोई कष्ट नहीं है, क्योंकि वो समदृष्टि में जी रहा है। इस सुख से न तो उसको आसक्ति है और न दुख से कोई घृणा है, क्योंकि सुख और दुख दोनों मन के धरातल पर होते हैं। हमारे बुद्धि का विषय है या चित्त का विषय है। चित्त में जन्म जन्मांतरों के सुख और दुख के संस्कार पड़े हैं।
संयोग में हमें सुख होता है, वियोग में हमें दुख होता है। बच्चे के का घर में आगमन होता है, हमें सुख होने लगता है। जब किसी की मृत्यु होती है घर में तो हम रोने पीटने लगते हैं, हमें कष्ट होने लगता है, दुख होने लगता है। सुख और दुख मन के धरातल पर है, आत्मा के धरातल पर नहीं। जीव अपने शुद्ध स्वरूप में जब स्थित हो जाएगा, मन के धरातल से परे हो जाएगा, तो एक आत्मदर्शी की तरह वो दृष्टा भाव से देखने लगता है। परम धाम में अनंत प्रेम का प्रवाह बह रहा है, अनंत आनंद प्रवाहित हो रहा है। ऐसे में उनको यह भी पता नहीं था कि सुख क्या है और दुख क्या है। शुद्ध नहीं सुख दुख की, ना शुद्ध विरह मिलाप। परम धाम की आत्माओं को न संयोग का पता है, न वियोग का पता है, क्योंकि परम धाम में न कभी संयोग होता है, न कभी वियोग होता है और न कभी होगा, क्योंकि संयोग और वियोग दो के मध्य होता है। परम धाम में दो है ही नहीं, एक है। एकमात्र राज्य का हृदय ही सभी रूपों में क्रीड़ा कर रहा है। ब्रह्मात्मा जब राज्य को रिझाती है तो उसका सुख सभी को होता है। जब चौथी भूमिका में लीला होती है तो उस लीला का आनंद परम धाम की पशु पक्षी सबको होता है। परम धाम का एक एक कण उस आनंद में डूबता है, क्योंकि लीला करने वाला भी वही, देखने वाला भी वही, आनंद लेने वाला भी वही, देने वाला भी वही। एक राज्य के हृदय के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। और संसार के मनुष्यों ने वैदिक ज्ञान के प्रकाश में इस सत्य को पाने का प्रयास किया है, भले ही तारतम्य ज्ञान का प्रकाश न होने से इसकी अनुभूति नहीं हो पाई है। तभी योगेश्वर श्री कृष्ण ने एक बहुत ऊंची बात कही है, सुखे दुखे समे कृत्वा लाभ अलाभ हो जया जो। सुख दुख लाभ हानि मान अपमान में सम करना समत्तम योग उचित है। जिसने अपने आत्मस्वरूप में स्वयं को स्थित कर लिया है वो समत्व अवस्था को प्राप्त हो जाता है, क्योंकि वो मन के धरातल पर नहीं रहता। मन के धरातल पर जब तक हम हैं तभी तक तो संसार है। जिसने मनोभावों को जीत लिया वो निश्चित ही है कि आत्मदर्शी होने के पथ पर चल पड़ा है। कितना आश्चर्य है आज जो संसार को अध्यात्म का उपदेश देते हैं, उनके पास ही महंगी महंगी गाड़ियां होती है। चालीस चालीस पचास पचास लाख की गाड़ियों में वे स्वयं भ्रमण करते हैं। यदि उनको वो सुख सुविधाएं ना मिले, फाइव स्टार होटलों में रहने ना मिले, तो विचलित हो जाते हैं, क्योंकि उनका ज्ञान केवल पढ़ा हुआ ज्ञान है, अनुभूत सत्य ज्ञान नहीं है।
परम धाम की आत्माओं ने केवल प्रेम देखा है, आनंद देखा है, वहदत का रस देखा है, जहाँ सबका एक दिल है, एक प्रेम है, एक आनंद है, एक सौंदर्य है, कहीं भी रंच मात्र भेद नहीं। भेद तो दो पदार्थों में होता है, जहाँ एक ही अक्षरातीत का हृदय क्रीड़ा कर रहा हो वहाँ अभेदता की स्थिति होती है। इसलिए न तो वहाँ सुख है न दुख है, न संयोग है न वियोग है। ये कहाँ होता है? काल माया के ब्रह्मांड में। काल माया के ब्रह्मांड में कोई वस्तु सुखदाई होती है तो कोई वस्तु दुखदाई। पानी में मनुष्य को डुबो दिया जाए तो उसके लिए दुखदाई है, मृत्यु हो सकती है, किंतु मछली को पानी से निकाल दिया जाए तो वो उसके लिए दुखदाई है। क्यों? क्योंकि वो पानी के बिना जी नहीं सकती। मान लिया जाए कि मछली का जी जब मछली की योनि में रहता है तो पानी में रहना चाहता है, उसके बिना प्राण त्याग देगा। किंतु वही जीव जब मनुष्य की योनि में प्रवेश करेगा और उसको कहा जाए कि तुम पूर्व योनि में मछली की योनि में थे तो पानी में थे, अब इसमें जाओ, तो पानी में रह करके वो अपने प्राण त्याग देगा। इसलिए काल माया के ब्रह्मांड में कहीं सुख है, कहीं दुख है, कहीं संयोग है, कहीं वियोग है, ये उनको मालूम नहीं था। सागर का अवलोकन करने के लिए सागर के किनारे पर हमें खड़ा होना होगा। सागर में डूबने के बाद तो सागर की गहराई इतनी अनंत है कि उसको जाना ही नहीं जा सकता। इसलिए परम धाम की आत्माओं को परम धाम की मार्फत को दर्शाने के लिए एकत्व वहदत की मार्फत क्या है, इश्क की मार्फत क्या है, इल्म की मार्फत क्या है, खिलवत की मार्फत क्या है, यह दर्शाने के लिए ही तो यह माया का खेल बना। और जब तक यह पता नहीं था तब तक परम धाम की आत्माएं अपने को अलग मानती थी। मैं हक अर्थ में जुदा जानती, ल्यावती शब्द में वर्णन, जड़ में सिरले ढूंढती, हक आए दिल अर्थ चेतन। लीला की हकीकत में जब तक सखियां थी स्वयं को राज्य से अलग मानती थी कि हम राज्य को रिझाती हैं, श्यामा जी को रिझाती हैं। अब Tartam-Vani के रहस्य से स्वयं को जोड़ने के पश्चात, उन रहस्यों को अपने ज्ञान चक्षुओं से देखने के पश्चात परमधाम की आत्मा ये भूल नहीं कर सकती कि राज्य से पृथक हमारा कोई अस्तित्व है। सागर की लहर लीला रूप में छोटे रूप में दिखती है, किंतु प्रकट हुई तो वह सागर से ही है।
उसको सागर से भिन्न कैसे कहा जा सकता है? वैसे सागर का दृष्टांत परम धाम में घटित नहीं हो सकता, क्योंकि सागर की एक लहर में उतना जल नहीं होता जितना कि अपार सागर के जल में होता है। किंतु परम धाम की एक आत्मा में जो इश्क है, जितना इश्क है उतना इश्क मूल स्वरूप के हृदय में भी है, क्योंकि द्वैत है ही नहीं। वैसे सागर और उसकी लहर की रचना एक ही प्रकार के जल से है, फिर भी यहाँ असमानता है। लहर में एक सामान्य मात्रा में जल होता है, जबकि सागर अगाध जल राशि का स्वरूप होता है। किंतु परम धाम में एकत्व होने से सभी रूपों में एक अक्षरातीत ही लीला कर रहे हैं, इसलिए सबका सौंदर्य बराबर है। ये अवश्य है कि जिस अंग की शोभा को वर्णन श्रृंगार ग्रंथ में, सागर ग्रंथ में किया गया है, उसको सर्वोपरि कहा जाता है, क्योंकि श्रृंगार वर्णन करते समय अंग विशेष को सर्वोपरि दर्शाना ही होता है। किंतु इसका अर्थ यह नहीं है कि एकमात्र वही सुंदर है। सभी अंग समान रूप से सुंदर है, सभी के अंदर समान प्रेम है, सभी के अंदर समान आनंद है, सबकी ज्योति समान रूप से है। इसलिए हमारी बुद्धि अनंत अनंत का करके मौन हो जाती है, हमारी वाणी वहां चल नहीं सकती। ना शुद्ध बुजरक अर्श की खबर न खामंद आप। महान परम धाम की गरिमा क्या है, ये परम धाम में रहकर सखिया नहीं जानती थी। जिसने छप्पन भोग हमेशा खाए हैं, वो भोजन की मात्रा को कैसे जान सकता है? भोजन की मात्रा तो तब मालूम होगी जब भूखों रहना पड़े। जिसने चेरापूंजी में जन्म लिया है उसको जल की कीमत का आभास नहीं होता। जल की महत्ता क्या है ये तो तब पता चलेगा जब उसको जैसलमेर भेज दिया जाए, जोधपुर भेज दिया जाए और दो दिन तक पानी ना मिले, फिर वो जानेगा कि एक एक बूंद जल की कीमत क्या होती है। परम धाम की आत्माएं जिस प्रेम और आनंद की अनंत सागर में विहार कर रही थी, वे उनका हृदय भी अनंत प्रेम और आनंद का सागर है। विहार भी कर रही है प्रेम और आनंद के अनंत सागर के साथ। वो क्या जान सकती है कि परम धाम की गरिमा क्या है। माया में आने के बाद उनको प्रेम की एक बूंद के लिए तरसना पड़ता है। जब तक दृष्टि मूल स्वरूप की तरफ नहीं होती, परम धाम की आत्माएं भी प्रेम खोजती फिरती है, पति से, पत्नी से, बच्चों से, संगी संबंधियों से, लेकिन प्रेम नहीं मिलता।
प्रेम इस संसार में होता तब तो प्रेम मिलता। प्रेम का अधिकारी तो वही स्वरूप हो सकता है जिसने अपने को विषय वासनाओं से परे कर लिया है। जिसके हृदय में प्रीतम का प्रेम नहीं है, वो संसार के अन्य व्यक्तियों को प्रेम का रस भी कैसे देख सकता है? संसारिक संबंधों को निभाना एक व्यवस्था होती है और संसारिक संबंध भी केवल इसलिए होते हैं तो कि ताकि संसार का कार्यभार चल सके। दो युवा युवतियों का विवाह हो जाता है तो इसका तात्पर्य यह नहीं होता कि उनमें प्रेम है। विवाह करना, परिवार को चलाना एक व्यवस्था है। इस व्यवस्था से कोई परे नहीं हो पाता है। यदि कोई गृहस्थ का त्याग करके संन्यास जीवन में भी प्रवेश कर लेता है तो उसको अनेक लोगों से संबंध बनाना पड़ता है। यदि किसी घने वन में चला जाए तो कहीं ना कहीं पेड़ पौधों से भी संबंध बनाना पड़ता है। खाएगा क्या? इसलिए प्रेम का मूल स्वरूप है केवल अक्षरातीत। माया के संसार में आने के बाद परम धाम की आत्माओं को ये पता चला है कि यह तो तृष्णा का संसार है, राग द्वेष का संसार है। सतोगुण की अवस्था में जहाँ स्नेह होता है, रजोगुण में आसक्ति का रूप ले लेता है वही स्नेह, और वही स्नेह की धारा तमोगुण में मोह के रूप में दृष्टिगोचर होती है। जो सत्य से परे होगा वह तो त्रिगुणातीत प्रेम के बारे में जान पाएगा कि परमधाम का प्रेम क्या, आनंद क्या है, वहाँ की शोभा क्या है, लीला क्या है। इसलिए जब तक इस खेल में नहीं आई थी तब तक उनको परम धाम की भी गरिमा का पता नहीं था। ना शुद्ध वज्रक अर्श की खबर न खामंद आप, न तो उन्हें अपनी पहचान है न अपने प्राणेश्वर की पहचान है। वो नहीं जानती थी, बस इतना जानती थी कि राज्य हमारे प्रीतम हैं, हम उनको रिझाती हैं। इस Tartam-Vani ने यह दर्शा दिया कि नहीं, मैं हक अर्श में जुदा जानती ल्यावती शब्द में वर्णन, ये भूल थी हमारी। हम और राज्य दो नहीं है, हम वही हैं जो वह है, वह वही है जो हम है, दोनों हम तो एक ही है। यह बोध हुआ है Tartam-Vani के प्रकाश में। अब छठे दिन की इस लीला में हम Tartam-Vani के द्वारा यह जान तो गए हैं, किंतु अभी ये यथार्थ लक्ष्य नहीं है। जानने के बाद इसको अनुभव करना भी हमारे जीवन का एक परम लक्ष्य है। और यह अनुभव होगा चितवनी में डूबकर, धाम देने के प्रेम में डूबकर जब हम अपने प्रीतम को निहारेंगे।
उनका प्रत्यक्ष दीदार करेंगे। तत्पश्चात उनके हृदय में डूबकर हम इतने लीन हो जाएं कि हम स्वयं को भुला दें, तो हम समझ पाएंगे कि जैसे जल की एक लहर सागर में डूबने के पश्चात सागर बन जाती है, हम भी वही सागर हैं जिसकी लीला रूप लहर में हम स्वयं को आत्मा के रूप में देख रहे थे। सच तो यह है कि हम आत्मा या सखी रूप है ही नहीं, हम तो वही हैं जिसको रिझा रहे थे। और यह बताने के लिए ही राजी ने खेल बनवाया। इसको कहते हैं खेल का महाकारण। जब मेहर का दरिया दिल में लिया तब रूहों के दिल में खेल देखने का ख्याल उपजा। राज्य अपने स्वरूप की पहचान देना चाहते थे, इस कारण परमधाम की आत्माओं के अंदर ये इच्छा प्रकट करी कि ये मुझसे माया का खेल मांगे और ये दावा करें कि इनका प्रेम बड़ा है। वैसे तो जहाँ प्रेम है वह दावा सदा से होता आया है और अनंत काल तक होता रहेगा। इस करवत भी कदीम से चला आ रहा था, अनंत काल से चला आ रहा था, किंतु उसका निर्णय करना कब होगा, कैसे सखियों के अंदर राज्य ने इच्छा पैदा की अपने स्वरूप की पहचान देने के लिए, और राज्य की अनंत कृपा के फलस्वरूप हुआ। इसलिए यदि माया में हमें कष्ट मिलता है तो हमें राज्य पर किसी तरह का आरोप नहीं मरना चाहिए कि राज्य को क्या आवश्यकता थी इस माया के खेल में भेजकर। राज्य कृपा के अनंत सागर हैं, दया के, प्रेम के। वो जो कुछ करते हैं अपनी आत्माओं पर प्रेम दर्शाने के लिए करते हैं। उनके इस उपहार को हमें अंगीकार करना चाहिए और इस कथन को आत्मसात करना चाहिए। सुख हक इश्क के जिनको नहीं सुमार, सो देखन की ठौर इथे जो रूह सो करो विचार। अक्षरातीत के अनंत सुखों का रसपान करने के लिए ये ये जागनी ब्रह्मांड बनाया गया है, जिसमें चौथे पांचवें दिन की लीला बीत चुकी है, अब छठे दिन की लीला चल रही है। हर सुंदर साथ को खड़े होना है वाणी का प्रकाश लेकर और अपने हृदय में चितवनी की ऐसी रसधारा बहानी है कि सारा संसार इस चितवनी की रसधारा में डूब जाए और यहीं बैठे बैठे परम धाम के अनंत सुखों का रसपान कर सके।